नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी करें इसाइटिंग वीडियो में दोस्तों मेरा नाम है मैस और आप देख रहे हैं मारा यूटूब चैनल टेक मैजी तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं कंपेर करने वाला हूं रेड्मी नोट 6 प्रो को रेड्मी नोट 7 के साथ तो जानेंगे इस वीडियो में दोनों फोन के फ्राइज दोनों फोन के एफिकेशन और क्या आपको कौन सा फोन लेना चाहिए अगर आप कोई भी फोन लेना चाहते हैं तो जानेंगे इस वीडियो में तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले अगर आप मेरे पढ़ना है तो नीचे लारंग के सब्सक्राइब बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब के लिए तो चलिए आज का वीडियो इस्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे बात करते हैं दोनों फोन की डिस्पले के बारे में तो दोस्तों हमको रेडमी नोट 6 प्रो में देखने को मिलती है एक नौच वाली डिस्पले जो की है 6.23 इंच की वहीं हमको रेडमी नोट 7 में देखने को मिलती है 6.3 इंच की डिस्पले जो की आती है यू साइज की नौच के साथ तो डिस्पले आपको ज़्यादा अच्छे दिखने में डिज तो रेड्मेय नोट 7 को लुक काफ़ी पसंद आएगा क्योंकि उसक्त दोस्तों दोनों प्न के चैमरा के बारे में तो रेड्मेय नोट 7 में आपको मिलेगा प्रोसेसर के बारे में तो रेडमी नोट से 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 प्रोसेसर के बारे में आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 6 36 processor वही Redmi Note 7 में आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 6 60 processor तो प्रोसेसर भी अच्छा है Redmi Note 7 का तो दोस्तो अब बात करते हैं दोनों फोन की ट्रेंट कैमरा के बारे में तो आपको Redmi Note 6 में देखने को मिलेगा 20 फ्लस 2 मेडाफिक्सल का फ्रेंट कैमरा और वहीं आपको Redmi Note 7 मिलेगा 13 मेडाफिक्सल के कैमरा अगर बात करें दोस्तों दोनों फोन की बेरेंट के मेरे हैं तो आपको Redmi Note 6 फोन रोम देखने को मिलेगा 4GB RAM, 64GB Storage और वही Redmi Note 7 मिलेगा 3GB RAM, 32GB, 4GB, 64GB, 64GB तीन बेरेंट में देखने को मिलेगा अब बात करते हैं दोस्तों दोनों फोन की प्राइज की बारे में तो दोस्तों सबसे बेले बात करते हैं Redmi Note 6 प्राइज की बारे में तो Redmi Note 6 प्राइज स्टार्ट होती है 13999 और वहीं Redmi Note 7 चाइना में लांच हुआ है 399 यौन करीब करीब 10,000 रोपे के आज पास तो इंडिया में जो इसकी 3GB RAM 22GB Stories की प्राइज 10,000 से 11,000 के बीच में होगी तो प्राइज बहुत ही कमाल की है अभी इंडिया में फोन आया नहीं और दोस्तों बहुत ही कमाल का फोन होने ला है और बात करें तो आपको Redmi Note 6 Pro में देखने को मिलती है नॉर्मल सी USB Type USB Cable और वहीं आपको Redmi Note 7 में देखने को मिलेगी USB Type-C Cable तो काफी अच्छी बात है वहीं आपको Fast Charging का Support भी देखने को मिलेगा Redmi Note 7 में तो जब भी इंडिया में आता है अगर आप एक फोन लेना चाहते हैं तो मैं आपको recommend करूंगा आप थोड़ा सा बेट कीजिए और Redmi Note 7 को purchase कीजिए बहुत ही कमाल का फोन होने वाला है तो आपको definitely आप भायदे में रहेंगे तो आप उम्मीड है आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को like कीजिए, save कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलियागा क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना एक नए वीडियो लेकर आता रहता हूँ तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जाए हैं बंदे मातरम